Hello guys, welcome to forex salary channel. और यहाँ पर हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं जो आरबीआई ने UPDATED लिस्ट जारी की है 48 brokers की, जो कि alert list पर है। तो यहाँ पर एक पूरा circular है जो कि टेंथ फरवरी को आया था और इसके ऊपर हम डिटेल में बात करेंगे और देखेंगे कि आरबीआई ने क्या इशू किया है। तो टेंथ फरवरी को इनका circular आया है जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। उन्होंने अपडेट किया है जो लिस्ट है, जो पहले 34 लिस्ट थी अब उसको 48 तक कर दिया है। अब कौन से ब्रोकर हैं आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने पहले बताया था, एक वीडियो ऑलरेडी बनाया हुआ है थर्टी फोर brokers, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा हुआ है तो उसको आई बेल बटन पर मैं डाल दूँ, आप वहाँ से देख सकते हैं। तो यहाँ पर जो थर्टी फोर brokers हैं वो तो पहले से ही थे, जो यहाँ तक आप देख सकते हैं एक्स टी बी। उसके बाद इन्होंने 14 और brokers को यहाँ पर ऐड किया, जो कि आप देख सकते हैं Quotex, F X Western, Pocket Option, Tickmill, Cabana, Vantage, Iron, V T, Infinox, B D Swiss, F E Markets, Meta four, Meta five और पेपर स्टोन। तो ये लिस्ट है जो कि इन्होंने अपडेट की है, लिस्ट जो नई लिस्ट आई है। तो इन्होंने 11 सितंबर 2022 को एक लिस्ट निकाली थी जहां पर 34 brokers को बैन किया है। ये लिस्ट निकाली है फरवरी 10 23 को, जहां पर इन्होंने 48 brokers की लिस्ट निकाली है। मैं बताता हूं गाइज, अगस्त 10 23 या 24, 70 brokers in alert list. तो यहाँ पर कुछ फ़र्क पड़ता नहीं है क्योंकि इन्होंने क्लियरली लिखा हुआ पहले ही कि अगर इनका नाम यहाँ पर नहीं है तो इसका मतलब ये नहीं कि आप उनके साथ कर सकते हैं। तो नाम है या नहीं है कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है, सीधा क्लियर है कि ट्रेडिंग नहीं करनी है। तो पहली बात तो ये है। अब ये लिस्ट इस तरीके से बढ़ती जाएगी सेवेंटी, हंड्रेड, तो ये इससे कुछ फ़र्क पड़ेगा नहीं गाइस। यहाँ पर मैं क्या बताना चाहता हूँ कि क्या होगा, ये क्या करेंगे, जो brokers हैं इनकी वेबसाइट या ऐप्स इनको बैन करेंगे। ब्रोकर क्या करेंगे, नई वेबसाइट या नई ऐप लेके आते रहेंगे और ये कैट एंड माउस का गेम चलता रहेगा। चाइना के लिए मैं बताता हूँ गाइज, या इंडोनेशिया में, वहाँ पर हर हफ्ते में ब्रोकर की वेबसाइट को नॉकडाउन किया जाता है और अगले हफ्ते नई वेबसाइट आ जाती है ब्रोकर से, तो ये चलता रहता है। तो कहाँ तक बैन करेंगे, कहाँ तक ऐप्स को बैन करेंगे, कहाँ तक ये वेबसाइट को बैन करेंगे, तो ये चलता रहेगा। तो ब्रोकर का नाम यहाँ पर है या नहीं है, या ऐप्स को बैन कर दिया, वेबसाइट को बैन कर दिया, इससे कुछ ज़्यादा फर्क पड़ेगा नहीं, क्योंकि ब्रोकर इंडिया में रजिस्टर्ड नहीं है, तो कुछ और लीगल एक्शन ये नहीं ले सकते। केवल या तो जो अकाउंट इंडिया में उन्होंने इस्टेब्लिश किए हैं डिपॉजिट विड्रॉल के लिए, उनको फ्रीज कर सकते हैं, ऐप्स को बैन कर सकते हैं, वेबसाइट को बैन कर सकते हैं, पर उनके लिए अलग-अलग सॉल्यूशन ब्रोकर लेके आते रहेंगे, क्योंकि ये चलता रहेगा इसी तरीके से। तो यहाँ पर आपको वरी करने की कोई ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पर आप इस circular में आप देखेंगे तो इन्होंने और भी चीज़ें बताई हुई हैं कि social media including video streaming platform, यहाँ पर कोई भी किसी तरीके के प्रमोशन। तो मुझे ये समझ में नहीं आता, यहाँ पर केवल जो एजुकेशन प्रोवाइड कर रहे हैं उन्हीं के लिए यहाँ पर ये इनको मैंशन कर रहे हैं। पर अगर ये जो ब्रोकर है आपका आईपीएल में, जैसे कि ओक्टा है, वो वहाँ पर इसको स्पॉन्सर कर रहा है, वहाँ इनको कोई इशू नहीं है।
क्रिकेटर जो स्पॉन्सर करते हैं वहाँ कोई इशू नहीं है। अगर मैं यहाँ पर आपको बताऊँ, octafx जो है दिल्ली कैपिटल का स्पॉन्सर है, जो कि मेन आईपीएल है। सबसे ज़्यादा व्यूअरशिप यहाँ पर आती है, लोग इसको देखते हैं, यहाँ पर ये इसको नहीं हटा सकते हैं। क्या रीज़न है? क्योंकि टैक्स आता है। जैसे कि मैं सिगरेट का एक एग्जाम्पल लेना चाहूँ कि पता है सिगरेट से हेल्थ खराब होती है, तो वो तो वो कंपनी जो सिगरेट बनाती है उनको बैन नहीं करेंगे, उनको नहीं हटाएंगे, लोग उनके पैकेट के ऊपर लिखवाएंगे कि इस सिगरेट को मत पिए, या लोगों को बताएंगे। आप अगर बैन ही करना है तो कंपनी को बंद कर दो, सीधा है ना। पर यहाँ पर वही है, सिंपल है, octafx दिल्ली का मेन कैपिटल है, उसको कुछ नहीं करेंगे। सीधा क्या होगा, कुछ एक्शन ले भी रहे हैं तो octafx की जगह वो ओक्टा हो जाएगा, ताकि लोगों को पता ना चले कि एफएक्स की है। तो आप देखेंगे कि नया नाम जो नया लोगो आता है वो ओक्टा आ रहा है, ठीक है। तो अब octafx की जगह ओक्टा, तो एक फनी चीज़ है। और इसके अलावा वीडियो प्लेटफॉर्म सर्विस जो एजुकेशन प्रोवाइड कर रहे हैं उनके लिए, पर यहाँ पर जो क्रिकेटर प्रोवाइड करते हैं octafx, सुरेश रैना, हरभजन सिंह, युवराज, इवन पृथ्वी शाह, इस सभी जगह पर वो एडवर्टाइजमेंट करते हैं, वहाँ पर उनके अगेंस्ट एक्शन नहीं है। जो सेलिब्रिटी है, जिनकी ज़्यादा इंपैक्ट है, ज़्यादा रीच है, उनको नॉलेज होते हुए बिना भी वो उसको प्रमोट कर रहे हैं। तो अगर एक्शन लेना है तो फिर सेलिब्रिटीज़ का नाम भी इस लिस्ट में यहाँ पर डालना चाहिए, लिखना चाहिए कि सोशल मीडिया नहीं, सेलिब्रिटी भी या कोई भी कहीं पर भी आईपीएल जो भी बड़े इवेंट है उन सभी को चीज़ को यहाँ पर डालें ना, पूरी तरीके से क्लियर करें। अब पार्शलिटी यहाँ पर है कि वीडियो स्ट्रीम पर वहाँ पर कोई इसको प्रमोट कर रहा है या उसके ऊपर वीडियो बना रहा है, उसके अगेंस्ट में आप यहाँ पर डाल रहे हैं। तो यहाँ पर क्लियर इंस्ट्रक्शन समझ में नहीं आती है। और दूसरा मैंने आपको बताया कि आपको लगता है कि अकाउंट फ्रीज हो जाएगा या बंद हो जाएगा, मेथड्स आपको बताए हुए किस तरीके से डिपॉजिट विड्रॉल करना है, मेरे पिछले वीडियो जाकर देख सकते हैं, यहाँ पर मैं डिटेल में नहीं जाऊँगा। तो अगर वो बैन करेंगे तो वो ब्रोकर को पकड़ेंगे। मैं यहाँ पर एक और एग्जांपल लेना चाहूँगा, इस यहाँ पर हज़ारों लाखों लोग अगर ट्रेडिंग कर रहे हैं, क्या वो सबको पकड़ने जाएंगे, सबके अकाउंट बंद करने जाएंगे, इतने लोगों को बंद करने जाएंगे, पकड़ने जाएंगे, इतना स्टाफ उनके पास भी नहीं है, वो करने में उनको बहुत टाइम लगेगा। उसके अलावा अगर वो ब्रोकर को पकड़ें जहां पर उनके अकाउंट है, बड़े अकाउंट है, उनको फ्रीज करें, और ये एक्शन उन्होंने लिया भी है। अभी रिसेंटली उन्होंने एक्शन लिया था जो मैं आपको यहाँ पर दिखाना चाहूँगा, जो octafx के अगेंस्ट में था, 29 सितंबर 22 को था, वहाँ पर उनके अगेंस्ट में उन्होंने 21 करोड़ का उनके अकाउंट को फ्रीज किया था। octafx अभी भी चल रहा है, डिपॉजिट विड्रॉल चल रहे हैं, दे रहे हैं, ठीक है। तो एक्शन वो ले रहे हैं, पर ये चलते रहेंगे। तो आपके अगेंस्ट में जो पाँच हज़ार, दस हज़ार, पंद्रह, बीस हज़ार या लाख, दो लाख, वहाँ उसको पकड़ने जाएंगे या जहाँ पर उनको करोड़ों में मिलेंगे उनको अकाउंट को फ्रीज करेंगे। और दूसरा केस अभी रिसेंट का है जो फिफ्टीन फरवरी का है गाइस। यहाँ पर अगर आपने देखा होगा tpglobal FX के दो केस, शैलेश पांडे और जो दास हैं, उन दोनों को उन्होंने जुडिशियल कस्टडी में लिया है। वो ट्रेडर नहीं थे, वो क्या कर रहे थे, पैसा लोगों से ले रहे थे कि आप यहाँ पर टीपी ग्लोबल में इन्वेस्ट करें, और ये अकाउंट मेंटेन कर रहे थे। तो अगर आप पढ़ सकते हैं, has arrested two accused in connection with illegal forex trading in TPG Global FX in Kolkata. The central agency initiated an investigation based on FIR registered under various section of IPC. तो यहाँ पर दो नाम आप देख सकते हैं, शैलेश कुमार पांडे और प्रसन्नजीत दास, जो कि डिफ्रॉडेड पब्लिक For the guise of making investment in forex trading by using platform TP Global. तो वो इनकरेज कर रहे थे कि आप टीपी ग्लोबल ऑफेक्स में यहाँ पर इन्वेस्ट कीजिए, या पैसा ले रहे थे पब्लिक का और इन्वेस्ट करा रहे थे, तो उस केस में ये ट्रेडर नहीं थे। तो यहाँ पर इन्होंने जो अमाउंट पकड़ी है वो कि 29 करोड़ के आसपास है, तो बड़ी अमाउंट है। तो गाइज यहाँ पर वही मैं बताना चाह रहा हूँ कि ये एक एक दो दो या इस तरीके से लोगों को पकड़ने नहीं जाएंगे, जाएंगे तो ये ब्रोकर को पकड़ेंगे, उनके अकाउंट को फ्रीज करेंगे जहाँ पर उन्हें करोड़ों मिल सकते हैं, रैदर देन कि पाँच हज़ार, दस हज़ार, पंद्रह हज़ार या लाख या दो लाख इतने में वहाँ पर इसको पकड़ने जाए। तो टीपी ग्लोबल और octafx इन दोनों के केस में था और ये प्रॉब्लम आ रही है उनके डिपॉजिट विड्रॉल में चल रहे हैं। और दोनों ब्रोकर को मैं पहले ही बता चुका हूँ, मैं यूज़ नहीं करता हूँ। डीपी ग्लोबल के ऊपर मैंने वीडियो बनाया हुआ है जहाँ पर क्लियरली बताया हुआ है do not use this broker, और मैंने उसके अगेंस्ट में पहले ही बोला हुआ है कि मैं इसको यूज़ नहीं करता हूँ। दूसरा octafx यूज़ करता था पहले, बहुत पहले, और उस पर वीडियो बनाया हुआ है कि इसको भी मैं यूज़ नहीं करता हूँ, थ्री मंथ के लिए मैंने यूज़ किया था। तो आप अगर ब्रोकर यूज़ करना चाहते हैं यूज़ कीजिए, पर जो रेपुटेड हो, बड़ा हो, काफ़ी टाइम से हो, लॉन्ग टर्म से हो, ठीक है। और ये अगेंस्ट एक्शन लेते रहेंगे, ईडी चलता रहेगा, वेबसाइट बैन होती रहेंगी, ऐप्स बैन होती रहेंगी, ब्रोकर अपना काम चलाता रहेगा, वो करते रहेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर कोई इशू है नहीं है। और जैसे मैंने बोला alert list अगेन आने वाली है छः महीने के बाद, अब ये 48 की 70 हो जाएगी, फिर 70 की 120 हो जाएगी, तो इस तरीके से ये चलता रहेगा। इसके अलावा और कोई ज़्यादा एक्शन यहाँ पर होगा नहीं। तो यहाँ पर जिन्हें ट्रेडिंग करनी है, वो जो करते हैं और जो कर रहे हैं उन्हें तो घंटा फर्क पड़ेगा नहीं। तो वो पुष्पा का एक डायलॉग है, मैं तो झुकूंगा नहीं। ऐप्स आती रहेंगी, डाउनलोड होते रहेंगे, वेबसाइट बैन होती रहेगी, पर ब्रोकर चलते रहेंगे जो कर रहे हैं काफ़ी टाइम से। दूसरे जिन्हें करना है पर नहीं करना चाहते हैं, ये आपके ऊपर डिसीजन है गाइज। अगर आप करना चाहते हैं करिए, नहीं करना चाहते हैं आपके ऊपर है, पर इससे ज़्यादा एक्शन और कुछ होंगे नहीं जो मैंने यहाँ पर आपको बताए हैं। तो आप अगर ब्रोकर यूज़ करना चाहते हैं तो वही ब्रोकर यूज़ कीजिए जहाँ पर आपका लॉन्ग टर्म के लिए पैसा सेफ हो और जो आपको डिपॉजिट विड्रॉल देते रहें अगर उनके अगेंस्ट में इस तरीके के एक्शन होते भी हैं तो। तो गाइज अगर आपको इससे कुछ इन्फॉर्मेशन मिली please like the video, share कीजिए, कमेंट कीजिए और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।